आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया। बस प्रशन के फोड़ों खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरट विडियो सिलीशन पाओ। अभी राउटनोट करें। Hello everyone, चित्र में दर्शायनुसार बिन्दे सुरूत S द्वारा अफसरित प्रकास कुझ काज की पट्टिका पर आपतित होता है। सुरूत का विचलन कोण अलफा है। यदि दो चरम किर्णों के आपतन कोण तुल्य हैं, तथा काज की पट्टिका की मुटाई, चित्र में दिया हुआ है टी, तथा आप और दनान्द N हैं, तो निर्गत कुझ का विचलन कोण हुगा है। तो यह आपका प्रकास सरोत ऐसा है, बिन्दू सरोत, यहां से जो दो अनुतिन किर्णे निकली हैं, एक इस तरह पर एक इस तरह, इनके बीच का कौण यह आपका आलफा है। यह दोनों किर्णे काच की सता पर आई आपतन कोण के साथ में आपतित हो रहें, परावर कोण के साथ में। तो जब ये काच की पट्टिका से बाहर निकलेंगे तो जैसे अभी इनकी बीच का विचलन कॉन अल्फा है इतना है तो जब बाहर निकलेंगे तब कितना होगा यह हमको बतलाना है और उसके लिए हमको यह चार विकल्ग दे दिये हैं A, B, C और D यहां से एक से यह उपतार हम को चुलना है तो मन जाके किरने काच के भीतर आर अपवर्तन कौन बनाते वे प्रवेश करते हैं तो स्नेल का नियम कहता है कि अपवर्तन अग एन बराबर होगा साहिन आई बटे साहिन आर अब जब दूसरी सता पर आप्तित होए प्रकास तो फिर जहां पर कौन आर बनेग यह दो समांतर किरने हैं तो यह भी सता पर अभी लंब है और यह भी सता पर अभी लंब है इसका मतलब भी दोनों समांतर हैं और यह तीसरी रेखा यानि अपवर्तित किरन इनको काट रही है तो एक आंतर कौन तो बराबर होंगे तो एक आंतर कौन बराबर होंगे मान यह क बाहर निकले हैं कि थीटा को बनाते भी निकल गए दसे भी थीटा कुन बनाते हुए बाहर निकला तो निरगत पुंझ है इनका विच्रम प्राप्त करने के लिए हमें पीछे बढ़ाना पड़ेगा तो यह ब्याञ निरगत चिंब का वीचिला है। मान देते हैं कि we passed s हम इसी ह कमान जाद करना है। ॥े सुरूत s से गजिते हमानों की सभी लिंब की समानतर कुई र्यखान की धाय मैं यह हमने एक लिखा यह ने एक लखाया। जो इस दोनस to gonna ? . यह जो अभी लूम्ह जरे एं अर। कि निए के समानतरे रेखा हम नेखीची तो फिर ये कोण भी तो आई बनेगा और इधर वाला कोण भी आई ही होगा और इसका मतलब हुआ कि जो विचलन कोण आप राक आप तो एन बाराबर यहाँ से मिलेगा साइन थीटा बटे साइन आ इनल करने काता है तो समीकरन एक और समीकरन चार इन दोनों की तुल्ना करो तो N, बाया पक्चों दोनों के यह N है, यह साइन चुड़ी है, साइनार, साइन थीटा बटे साइनार, बराबर N होगा, तो बाया पक्चों दोनों के बराबर हैं, तो धाया पक्चों बराबर होंगे, इसका मतलब होगा कि साइन थीटा बटे साइनार, बराबर हुआ साइना तो sin आर तो दुनों तरफ से कड़ गए तो sin थीटा बराबर मिला sin i के और इसलिए थीटा बराबर मिलेगा i के तो मैं समिकरण 3 में थीटा की जगा i रख सकता हूँ तो alpha डैस बराबर मिल रहा है इन 2 थीटा अब थीटा की जगा मैंने i रख दिया तो थीटा बराबर है और 2 i बराबर तो alpha होता है और इसलिए ये जो अंतियों विचलन कोण है निर्गत पिरड का alpha डैस ये भी उतना ही रहेगा जो कि पहले था alpha के बराबर तो निर्गत पुंज का भी विचलन कोण alpha ही होगा है तो निर्गत पुंज का भी चलन कोण ही हमको alpha ही मिल रहा है ये हमारा सही उतना होगा और इसे बागी के विकल को जो हैं को सब गलात होगे तो इस प्रस्ण का सही उतना है विकल कोण भी alpha धन्यवाद पक्षचरी से बारवी से लेकर नीट IIT JE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड से जादा चातरों का भरोजा आज इंडाउनोट करें डाउटने डाप या वच्चाप करें अपने सारे डाउट्स आज चारसो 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 पर